Hello student, my name is Manish. आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ CG open school April assignment solution class twelfth कक्षा बारहवीं विषय अकाउंटेंसी लेखाशास्त्र अप्रैल असाइनमेंट सॉल्यूशन पूरा आंसर डिस्क्राइब करने वाला हूँ। स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। जो स्टूडेंट न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। स्टूडेंट इसके पीडीएफ को टेलीग्राम चैनल या फिर ब्लॉगर डॉट कॉम पर जाकर डाउनलोड करें। डाउनलोड का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर दिया है, कहीं पर कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स के जरिए बता सकते हो। क्वेश्चन नंबर वन है अकाउंटेंसी असाइनमेंट का, वृत्ति विवरणों के विश्लेषण की परिभाषा दीजिए और उनके उद्देश्य लिखिए। वृत्ति विश्लेषण क्या होता है? तो यहाँ पर होता है आपका वृत्ति विश्लेषण विवरणों के मदों के मध्य संबंधों को उचित प्रकार से स्थापित करके व्यवसाय की वृत्ति सुदृढ़ता एवं दुर्बलता का अभिज्ञान कराने की प्रक्रिया होता है। इसका उद्देश्य होता है पहला आपका अर्जन क्षमता, लाभदायता की जानकारी। सेकंड आपका होता है शोधन क्षमता का ज्ञान प्राप्त करना। थर्ड आपका है वृत्ति सुदृढ़ता ज्ञात करने हेतु इसका उद्देश्य होता है। तो थ्री ऑब्जेक्ट होते हैं इसके, बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं लेकिन इसके थ्री ऑब्जेक्ट मैंने बताए हैं। अर्जन क्षमता, शोधन क्षमता का ज्ञान प्राप्त करना, वृत्ति सुदृढ़ता ज्ञात करने हेतु। सेकंड क्वेश्चन है स्टूडेंट, लेखांकन अनुपात विश्लेषण क्या होता है और इनकी लिमिटेशन क्या है। अनुपात विश्लेषण से आपका तात्पर्य होता है वृत्ति विवरणों के मदों के बीच संबंध स्थापित करके व्यवसाय के वृत्ति विश्लेषण से होता है। इसके अंतर्गत निर्धारित उद्देश्य के अनुरूप वृत्ति विवरणों की किन्हीं दो या अधिक मदों के मध्य अनुपात ज्ञात करके एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचा जाता है। आपका इसका लिमिटेशन है, असत्य परिणामों का खतरा होता है। यदि वृत्ति विवरण स्वयं ही सही ना हो तो उनके आधार पर निकाले गए अनुपात भी सही नहीं होंगे। कीमत स्तर में परिवर्तन, सेकेंड पॉइंट आपका, अनुपातों की गणना करते समय कीमत स्तर में होने वाले परिवर्तनों पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता, इसलिए अनुपात की सार्थकता संदिग्ध रहती है।
लेखांकन विधि में विभिन्नताएं, लेखांकन नीतियों में स्टॉक के मूल्यांकन के ह्रास की पद्धति आदि में पाई जाने वाली विभिन्नताओं के कारण भिन्न भिन्न व्यावसायिक उपक्रमों के वित्तीय विवरणों में क्या होती है, भिन्नता पाई जाती है। अनुपात संकेत करने में सहायक न कि समस्या हल करने में। अनुपातों की सहायता से समस्या संकेत मिलता है। समस्या के निवारण के लिए अनुपात सहायक नहीं होते हैं। थर्ड क्वेश्चन है स्टूडेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रोकड़ प्रवाह विवरण तैयार करने के ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, उद्देश्य क्या होते हैं। तो पहला ऑब्जेक्ट इसका, दो अवधि के मध्य उन स्रोतों जिनसे रोकड़ प्राप्त हुई है और उन भुगतानों जिनके लिए रोकड़ का उपयोग किया जाता है की जानकारी प्रदान किया जाता है। रोकड़ उपयोग को योजना के अनुसार नियंत्रित किया जा सकता है। यह संस्था की रोकड़ के मूल्यांकन में सहायक होता है। प्रबंधकों को व्यवसाय संबंधी अल्पकालीन निर्णय लेने में रोकड़ प्रवाह विश्लेषण की उपयोगिता अधिक होती है। इलेक्ट्रॉनिक विस्तार पत्रिका की चार विशेषताएं लिखिए। तो पहला पॉइंट आप लोग बनाएंगे ग्रिड। ग्रिड आपका क्या होता है, एक स्प्रेडशीट, एक ग्रिड जो पंक्तियों एवं स्तंभों से बना होता है, कॉलम एंड रो के रूप में दिखाई देता है। प्रत्येक पंक्ति में आपका कुछ अंक निर्दिष्ट होते हैं, एक दो तीन। अतिरिक्त प्रत्येक स्तंभ की पहचान हेतु एक वर्णाक्षर निर्दिष्ट कर दिया जाता है। प्रथम 26 स्तंभों को ए से प्रारंभ करके जेड के वर्णमाला के अक्षरों से निर्दिष्ट किया जाता है। उसके बाद के स्तंभों को ए ए फिर ए बी, इसी प्रकार आपका आगे बढ़ता रहता है। एलिमेंट क्या होते हैं, एक विशिष्ट पंक्ति एवं स्तंभ का प्रतिच्छेदन बिंदु स्प्रेडशीट के प्रत्येक अंश को परिभाषित करता है। थर्ड पॉइंट है लेंस अवलोकन। तो लेंस अवलोकन क्या होता है स्टूडेंट, लेंस अवलोकन के कारण ही स्प्रेडशीट उपयोगकर्ता को कार्य में प्रयुक्त सीमित पंक्तियों एवं स्तंभों को देखने एवं उन पर ध्यान केंद्रित करने की अनुमति देती है। फंक्शन क्या होते हैं, स्प्रेडशीट के कई प्रकार सामर्थ्य देते हैं जिनसे कठिन एवं लंबी गणनाएं कुछ ही सेकंडों में सॉल्व किया जा सकता है। पेरोल के घटक क्या होते हैं स्टूडेंट, बेसिक एंड डीए, यह पूरी तरह से योग्य घटक है। मूल घटक के लिए भविष्य निधि लागू है। कर्मचारी राज्य बीमा जो विशेष रूप से भारतीय श्रमिकों के लिए एक स्व वित्त पोषण, सामाजिक सुरक्षा और सामाजिक स्वास्थ्य बीमा योजना है को भी इस घटक के तहत लागू माना जाता है। मेडिकल है आपका 2018 अप्रैल आने के बाद से चिकित्सा करों को पूरी तरह से योग्य घोषित किया गया। हालांकि भविष्य निधि लागू नहीं है। ई एस आई सी चिकित्सा घटक ग्रेचुइटी का हिस्सा नहीं है। एच आर ए जैसे हाउस रेंट अलाउंस में छूट तक की संभावना है। फ़ोन कॉल प्रतिपूर्ति, ये क्या होता है स्टूडेंट? यह केवल कॉल तक की सीमित नहीं है, बल्कि डेटा और संदेश भी इस विशेष घटक की सीमा पैसे की वास्तविक राशि है जिसे फ़ोन के भत्ते के रूप में खर्च किया गया है, लेकिन एक फ़ोन और लैंडलाइन पर। तो स्टूडेंट ये पूरे सॉल्यूशन मैंने करा दिए हैं, चाहे तो आप इस आंसर को लिख सकते हैं, चाहे अपने आइडियाज़ भी लगा के पूरे आंसर को कंप्लीट कर सकते हैं। Thanks for watching video, please subscribe here, have a nice day, thank you.